नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा अपनी इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र। दोस्तों, इसी तरह की इससे पहले वीडियो में हम पढ़ चुके हैं राजा रवि वर्मा को और उनके चित्र राम समुद्र का मत मर्दन करते हुए। उसी सीरीज में आगे आज हम पढ़ने वाले हैं माँ और बच्चा चित्र को, जिसके चित्रकार हैं जैमिनी रॉय, जिनको हम YaminiRoy भी बोलते हैं। तो दोस्तों, माँ और बच्चा जो चित्र है वो बहुत से आर्टिस्ट ने बनाया है और आज भी बना रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि सबसे फेमस माँ और बच्चा चित्र किसका है तो वो है YaminiRoy, जिनको हम जैमिनी रॉय बोलते हैं। वो थोड़ा सा बस इसलिए है कि आ, क्योंकि उनका जो संबंध है वो बंगाल से है और बंगाल में आ, कुछ शब्दों को अलग तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। तो दोस्तों, ये वाला जो चित्र इन्होंने बनाया है वो कागज़ पर जल रंग से बनाया है, 1930 ईस्वी में बनाया है। आधुनिक काल का ये चित्र है और टेम्परा तकनीक में बनाया है। टेम्परा तकनीक दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, आपने अगर लघु चित्र शैलियों वाला वीडियोस देखे होंगे तो उसके अंदर हमने टेम्परा तकनीक को डिस्क्राइब किया था, और अगर आपने नहीं देखा है तो फिर भी मैं एक बार आपको बता देती हूँ। जब हम किसी कलर में, प्योर कलर में वाइट या फिर डार्क कलर मिला देते हैं और उस कलर को अपारदर्शी या ओपेक बना देते हैं तो वो कहलाता है टेम्परा। जैसे कि हमारे दीवारों पर कलर होता है तो वो टेम्परा ही होता है, ठीक है। वाइट वॉश में जिन कलर्स को हम यूज़ करते हैं, जो हमारे प्योर कलर अगर हम उठाते हैं तो वो पारदर्शी होते हैं, उसके आर पार हम शीट्स को देख सकते हैं। अगर हम कोई लाइन ड्रॉ करें और उसके ऊपर प्योर कलर कर दें तो वो लाइन हमें विजिबल होगी। लेकिन अगर हमने उसी कलर में वाइट या फिर डार्क कलर मिक्स कर दिया तो वो उस कलर को ओपेक बना देता है, अपारदर्शी बना देता है। और दोस्तों, ये जो चित्र है माँ और बच्चा YaminiRoy का, ये चित्र रखा हुआ है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। दोस्तों, आपकी बुक के अंदर लगभग जितने भी चित्र, मूर्ति या बाकी छापा चित्र आपके सिलेबस में है, उनका संरक्षण अधिकतर राष्ट्रीय संग्रहालय में है। बस इससे पहले अभी हमने एक चित्र पढ़ा था राम समुद्र का मदमर्दन करते हुए, जो मैसूर कर्नाटक की चित्रशाला में रखा हुआ है। आगे देख लेते हैं दोस्तों, सबसे पहले इस चित्र को हम देखेंगे कि ये दिखता कैसा है, उसके बाद हम चीज़ें देखेंगे। तो देखो देखो दोस्तों, ये है आपका चित्र माँ और बच्चा। इस चित्र के अंदर एक महिला आकृति और एक शिशु को चित्रकार ने चित्रित किया है। देखिए, आधुनिक दौर के कलाकारों की एक ही खासियत थी, वो आधुनिक ही इसलिए कहलाए क्योंकि उन्होंने अपनी चित्रकला में प्रयोग किए और बाकियों से अलग अपनी कला को बनाया। तो जिस तरह से YaminiRoy ने अपने चित्रों को बनाया उस तरह से हमें कहीं भी देखने नहीं मिलते। अगर हम इस YaminiRoy के किसी दूसरे चित्र को भी देखेंगे तो एकदम से पहचान लेंगे कि ये चित्र YaminiRoy का है। और किन विशेषताओं से पहचानेंगे तो सबसे पहली विशेषता तो ये है जो इन्होंने मोटी काली लयदार रेखाओं का प्रयोग किया। एकदम डार्क डार्क मोटी मोटी आउटलाइन इन्होंने अपने चित्र में की है। चित्र और इन रेखाओं में गति दिखती है, लय दिखती है। इसके अतिरिक्त एक और जो खास बात है वो है ये आंखें। इस तरह की आंखें सिर्फ और सिर्फ YaminiRoy ने अपने चित्रों में चित्रित की हैं। देखिए, ये आंखें बिल्कुल नाक से शुरू होकर कान तक जाती हैं, तो मतलब कई बार तो ये गाल से भी बाहर निकलती हुई प्रतीत होती हैं। तो इस तरह की आंखें YaminiRoy ने अपने चित्रों में बनाई हैं। YaminiRoy लोक लोक कला से प्रभावित आर्टिस्ट थे। लोक कला समझते हैं ना, मतलब जो परंपरावादी कला है, है ना, जो हाँ हमारे घर में तीज त्योहारों पर चित्रकला हम या कला हमारे घर में बड़े मम्मी या दादी बना रही होती हैं, तो उस कला से प्रेरित आर्टिस्ट माना जाता है YaminiRoy को। उन्होंने उसी कला को थोड़ा सा मॉडर्न रूप दिया और उसको आधुनिक बनाया। अब इस चित्र में देखेंगे तो एक डार्क गहरे रंग की साड़ी महिला ने पहनी हुई है, बालों में सफ़ेद गजरा है और जो आभूषण है चाहे वो शिशु के हैं या माता के हैं, वो सफ़ेद टेम्परा कलर से उन्होंने दिखाया है। चित्र में अलंकरण के लिए उन्होंने लाल सॉरी हरे रंग का प्रयोग किया हुआ है, जिससे कि चित्र में अलंकरण आ गया है। शिशु को उन्होंने नग्न अवस्था में दिखाया है, माता की गोद में दिखाया है और शिशु का हाथ माता के वक्षस्थल पर है। इससे प्रतीत होता है कि बच्चा भूखा है, उसको भूख लगी है। इस चित्र में हमें कहीं पर भी वासना देखने को नहीं मिलती। यहाँ पे सिर्फ माता और पुत्र के बीच जो वात्सल्य है, जो ममता है, वो हमें यहाँ पर नजर आती है। दोस्तों, अब हम पढ़ लेते हैं कि इस चित्र को जो हमने देखा है उसको हम लिखेंगे कैसे, डिस्क्राइब कैसे करेंगे। तो ये है कि YaminiRoy ने इस चित्र को 1930 में जल रंग की ही टेम्परा विधि से बनाया। माँ और बच्चे के बीच असीम प्रेम को इन्होंने इस चित्र में दिखाया है और स्त्रीत्व की संपूर्णता में, मतलब एक स्त्री को संपूर्ण तभी माना जाता है जब वो माँ बन जाती है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे चित्रकार ने दिखाया है और भारतीय दर्शन की आत्मा को, यही भारतीय दर्शन की आत्मा है कि एक स्त्रीत्व, एक स्त्री का स्त्रीत्व ही उसे तब प्राप्त होता है जब वो माँ बन जाती है। रेखाओं, वक्रों, अर्धवक्रों के लयात्मक घुमावों से न केवल माँ और बच्चे की शारीरिक संरचना को उभारा गया है, अपितु अलंकरणों की जो कमी है उसको पूरा करने के लिए भी चित्रकार ने हरे, सफ़ेद, सलेटी व काले रंगों व रेखाओं के बीच बेहतरीन संयोजन यहाँ पर स्थापित किया हुआ है। इस चित्र की विशेषता है कि इसे सपाट, पीले, गहरे, भूरे, सफ़ेद, सिंदूरी रंगों से एक ही तल, अग्रतल पर चित्रित किया गया है। दोनों मानव आकृतियों में चेहरे के भाव तथा आंखों के आकार समान हैं, किंतु विस्मयकारी हैं। पौधों के पत्तियों व फूलों में साधारण सी चित्रकारी की गई है। इस चित्र में अलंकरणों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं हुआ है, केवल सफ़ेद रंग पर काली रेखाएं आभूषणों का आकार प्रदान करती दिखाई गई हैं।
माँ ने अपनी गोद में बच्चे को जिस मुद्रा में पकड़ा हुआ है उससे उसके शरीर के उभारों की विशिष्टता प्रदान की गई है। हाथों व पैरों की उंगलियों की कोमलता को लयात्मक रेखाओं के द्वारा चित्रकार ने विशिष्ट बना दिया है। तो दोस्तों, ये था आपका चित्र माँ और बच्चा, जिसके चित्रकार थे YaminiRoy. अब हम पढ़ेंगे YaminiRoy के बारे में कि ये कौन थे। तो YaminiRoy का जन्म हुआ था 1887 में पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा जिले में एक जगह है बेलियाटोर नामक। इस जगह पर एक जमींदार परिवार में इनका जन्म हुआ था। तो इनका जो परिवेश था वो ग्रामीण था और संस्कृति से भली भांति परिचित थे ये। तो इसीलिए इन्होंने अपनी कला को आधुनिक व परंपरा से बेहतर संयोजन से प्रस्तुत किया। जैसा कि मैंने बताया कि इन्होंने परंपरावादी कला को ही आधुनिक किया और दोनों के मेल से अपनी कला को प्रस्तुत किया हम सभी के सामने। धीरे-धीरे इनके चित्रण में परिपक्वता का समावेश होता गया। यद्यपि इन्होंने अपने चित्र में अनेक प्रयोग किए, जैसे कि 1925 में कालीघाट शैली में चित्र बनाने इन्होंने आरंभ कर दिए। और इस शैली की क्या विशेषता थी कि चमकदार रंग और लहरदार वक्रों का अनुकरण इसके अंदर किया जाता था। कुछ समय के लिए इन्होंने जीसस क्राइस्ट यानी कि ईसा मसीह पर भी और उनके जीवन पर आधारित भी कुछ चित्र बनाए। ये खुद ईसाई संप्रदाय से नहीं थे, लेकिन इन्होंने इनके जीवन पर चित्र बनाए। और YaminiRoy पे ये क्वेश्चन कई बार कॉम्पिटिशन्स में पूछा जाता है कि ऐसे कौन से आधुनिक आर्टिस्ट हैं जिन्होंने ईसा मसीह पर चित्र बनाए हैं, तो उसका आंसर होता है YaminiRoy. तो YaminiRoy की चित्रकारी ने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति तब प्राप्त की जब 1946 ईस्वी में लंदन में तथा उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में न्यूयॉर्क में अपने चित्रों की प्रदर्शनी इन्होंने लगाई और लोगों ने इनके काम की सराहना की। तो दोस्तों, ये था आपका माँ और बच्चा चित्र और उसके आर्टिस्ट YaminiRoy के बारे में हमने इस वीडियो में जाना। दोस्तों, आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल भी सब्सक्राइब कर दें जिससे कि इसी तरह की और वीडियोस भी आप तक पहुँचती रहें।